तो क्या हाल चाल है दोस्त और आज हम बात करने वाले हैं GI की 1500W की DMX वाली fog machine के बारे में यहां दोस्त अपना सही सुना DMX वाली fog machine जैसे कि आप देख सकते हैं रेखी ही वे आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं फिर थोड़ी सकते हैं दोस्तों बात करेंगे और आज में आपको इसके टेस्टिंग बता हूँ एक LED वाली वर्टिकल फॉर्ग मशीन है तो दुस्तों वीडियो को आप इंपॉर्मिटिव होने वाला है चैनल पर अपहले बार आ रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब करेंगे और बेल अका मिल परेस कर लीजिए गा नीचे सब्सक्राइब बटन दे रहे हैं दोस्तों उसको जरूर जाके प्रैस कर दीजीगा क्योंकि साउंड और लाइट से लेटेट इसी कई अच्छे वीडियो से हमाया चैनल पर आती रहती है तो मेरा नाम विशाल आप देख रहे हैं डिजय स्केंडेंग इंडिया तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट यहां से लिक्वेड जाता और फिर स्मोग निकलता है यहां से जिया की अपर ब्रेंडिंग दे रहे हैं जे दोसो अट्यासी का मॉडल नंबर है फंद्रास ओट अप स्मोग मशीन दूस्तों अप स्मोग मशीन यहां इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि इसका जो दुआ जहां उसलिए इसलिए ए यहां से स्मोग निकलता है तो साथ में कलर एफेस्ट अचाफी है सर्फेक्ट प्यारा लगता एफिर तो समीक बात कर ले देखने 아니ji जशे सेटिंग कलर सेटिंग या मैनुवली जैसा भी चलाने वह सेटिंग यहां से हो जाती है यह इसके कुछ बटन दे रखे जिसमें फंक्शन टाइमर अप डाउन वॉल्यूम स्टाइल मतलब यह सेटिंग होती है दोस्तों इसमें DMX अगर आपको चलाना है टाइम टू टाइम च पर इसके पावर बटन यहां पर यहां पर यहां है दोस्तों 20-240 वाट पर काम करती हैं यहां पर फ्यूज को अच्छे तरीके से यहां पर लगाया गाए कि जब तक हम पावर कोड़ने निकालेंगी तब तक हमारे फ्यूज भी यहां से बाहर नहीं आएगा तो यह तो हमा वाट की हिसले इसमें फैन की जरुवत पड़ती है क्योंकि इसमें हीट ज्यादा जनरेट होती है और साथ ही साथ यहां पे कुछ प्रेकॉशन्स ले रखेंगे कि यहां पर इसको ओपन नी करना है वगरा वगरा है और दोस्तों आपे दूसरी साथ पर हमको एक जो हमारा यह कैने इसके अंदर लिकविड कम है जादा है वहां पर हमको इस बार के जरीए पदा चल जाता है कि इसमें हमारा लिकविड आदा है फोल्य जो भी है पुर साथ में इसका एक हैंडल भी दे रहा है दूसरा हैंडल और साथ ही साथ हमको यहां पर एक safety के लिए दे रखा कि कभी हम इसको अगर ट्रस वगर आपर हैंग करते हैं तो साथ में एक safety chain टाइप आती है दोस्तों इसमें वह लग जाता है और साथ में हमारी ट्रस के साथ हैंग हो जाती है तो दुस्तों यह थोड़ी बात ओगई हमारी फोंग मशीन की अब में आपको बता दो किसके साथ क्या-क्या मिलता है एक मैनवल मिलती है मैनवल पता नहीं कहां गूम गई है और साथ में हमको जाए के रिमोर्ट की देखने को मिला है, दोस्तो आप अिसकाब से सथे रिैसे क counting आज़ में की देखने को क्योंकि रिमोर्ट से थोड़ा इजी हो जागा अगर में DMX वगरा से करूंगा तो दोस्तों थोड़ा कॉंपलिकेटिटिड हो जाता है तो आपको जो टेस्टिंग देहिए आपको रिमोर्ट से बतांगा तो चलो दुस्तों देख लगते हैं इसकी टेस्टिंग तो दोस्तों यह तो थी हमारी फोग मशिन की टेस्टिंग टेस्टिंग केसी लेगे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लेगी तो दोस्तों लाइक करें न मत जाएगा अब थोड़ी में अगर इस फोग मशिन की बात करो तो दोस्ता आपने देखा इसका जो स्प्रेय था अगर आपने देखा होगा अगर आपने सियो टू जेट देखे होगा जो कि कर्बंडा युक्साइड गैस से चलती है तो सो होता क्या है कि जो सियो टू गैसे वह अधिकतर इंडस्ट्रियल कामों में काम आती है तो और इसे रूरल एर्याज में दोस्तों जो विलेज वाल इरिया वापे मिलती भी नहीं तो अगर आपको कोई डिमाइंड करता है या दोसको आपको लगानी हो किसी स्टेज पे अपया वे ली ले सकते को बस आपको इसको इसको इसा जैसी रख देना उसको तो एक्डम झोट्येट जैट जैसा ही आएगा अब सियो टू जैट का क्य तो पर आपको कहीं पर लगाना ह 25 अगर आपके पसीड में पर शख द मछ घ। आप के अबन आपको नहीं पता सकता हैं कि कि दौ है कम्ति चेंज़ करती रहती है और इजन के नहींग कर दिदम जैड को दो मतया हो सकता है बागे अगर आपके आसपस जीया का कहीं पर भी जो नियरेस डीलर हो दोस्ता उसके पास जाके भी रीच कर सकते हैं यहीं जीया की जे 288 जे 288 यह फोग मशीन है 1500W की DMX वाली फोग मशीन दोस्तों काफी काम की होती है जैसे कि अगर आपने देखा होगा जब भी बड़े कंसोल यूज करते हैं तो हमको पूरा कंट्रोल हमको हमारे हाथ में चीह रहता है क्यों क्योंकि जो ही रिमोट होता है दोस्तों इनकी जित्ती जादा नहीं होती है और अगर हम इसका मैनुवल रिमोड भी लगा ले तो दोस्तों कुछ खास काम करता नहीं तो अगर आपको पूरा कंट्रोल हाथ में चीह दोस्तों एक ही मिक्सर के उपर यूज करते है तो पूरा कंट्रोल हमको एक ही जगे पर चीह होता है तो को एड्रस डिफरेंट डिफरेंट सेट करने हो और बस हम हमारे एक सिंपल मिक्सर बीच में लेके बेड़ या हो और हमारे काम समय से चालू कर सकते है तो दोस्तों बस आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो कसे लगा है मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा अच्छा लगा हो तो लाइक करेंगा मज जाएगा अगर आपको कुछ कंफ्यूजन या डाउट हो ता वह भी कमेंट कर सकते हैं मैं आपको रिप्लाइ करने की पूरी कोशिश करूँगा और दोस्तों अगर आप चैनल पर पेली बार आने तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिज झाल